बात करने वाले हैं। ये बात हो रही बेटा कैटायंस की। जब कैटायंस की उसका एटॉमिक नंबर और उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और ये कंसेप्ट ध्यान में रखना होगा।
Hello everyone, how are you? कैसे हो आप लोग? आज हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि बच्चों को केमिस्ट्री में किसी भी एलिमेंट या किसी रेडिकल की वैलेंसी नहीं पता होती है कि कैसे हम किसी एलिमेंट, चाहे वो कैटायंस बनाता हो, चाहे वो एनायंस बनाता हो, या अगर कोई रेडिकल्स है, चाहे वो एसिडिक रेडिकल्स हो या बेसिक रेडिकल्स हो, तो उसकी वैलेंसी हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो आज इसी बेस पे हम लेकर के आए हैं हाउ टू नो वैलेंसी। तो इसी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे हाउ टू नो वैलेंसी। अगर बच्चों हम वैलेंसी के डेफिनेशन की बात करें तो वैलेंसी का डेफिनेशन मतलब होता है it is the combining capacity of an element. किसी भी एलिमेंट की जो कंबाइनिंग कैपेसिटी है वही उसकी वैलेंसी कहलाती है। और इसी वैलेंसी के बेस पे हम किसी भी कंपाउंड के फार्मूले को लिखते हैं या बनाते हैं। जैसे सपोज कर लिए अगर हमने आपको किसी कंपाउंड का फार्मूला बताया, जैसे सपोज कर लिए सोडियम क्लोराइड का फार्मूला NaCl हो गया, तो why the formula of NaCl, why the formula of common salt या sodium chloride is only NaCl। यह क्यों NaCl2 नहीं होता, यह क्यों Na2Cl नहीं होता, यह क्यों Na3Cl नहीं होता, इसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यह क्यों नहीं होता, यह क्यों नहीं होता और यह क्यों नहीं होता। तो यह इसकी सोडियम और क्लोरीन की वैलेंसी पे डिपेंड करता है। तो जब किसी भी एलिमेंट की हमको वैलेंसी पता होती है तो हम उस कंपाउंड का फार्मूला बड़े ही आसानी से लिख सकते हैं। अब आप अगर यहाँ बात हो रही है तो सोडियम और क्लोरीन दोनों की अगर हम वैलेंसी की बात करें तो दोनों की वैलेंसी वन होती है बच्चों। इस तरह से इस वैलेंसी क्लोरीन की वैलेंसी को यहाँ लिखते हैं और Cl की वैलेंसी, Na की वैलेंसी को यहाँ लिखते हैं और the compound is NaCl। इस तरह से सोडियम और क्लोरीन की वैलेंसी को जानते हुए हम सोडियम क्लोराइड का फार्मूला NaCl लिखते हैं। NaCl2 नहीं हो सकता क्योंकि यह बताता है कि सोडियम की वैलेंसी दो है जो गलत है। यहाँ Na2Cl बता रहा है कि Cl की वैलेंसी दो है जो गलत है। यहाँ Na3Cl बता रहा है कि क्लोरीन की वैलेंसी तीन है जो कि गलत है। इस तरह से आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि किसी भी एलिमेंट की जो वैलेंसी होती है वो कैसे हम फाइंड करते हैं।
आइए अगर हम किसी एलिमेंट के वैलेंसी की बात करें तो सबसे पहला चीज़ जो आपको जानना होगा बच्चों, आपको ये पता करना होगा कि what is the atomic number of that particular element, what is the electronic configuration and it is, it is going to form cations और एनायंस, यह क्या बनाएगा, इसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है। जैसे अगर हमने सोडियम का एटॉमिक नंबर लिया था बेटा, सोडियम हमने एग्जाम्पल लिया था, सोडियम का बच्चों एटॉमिक नंबर 11 होता है और इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो 281 होता है। अब आपको ये ध्यान रखना होगा कि जो मैं बता रहा हूँ कि कंबाइनिंग कैपेसिटी हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। कंबाइनिंग कैपेसिटी फाइंड करने के लिए बच्चों ये देखना होगा कि वह जो एलिमेंट है वह इलेक्ट्रॉन लूज करेगा कि गेन करेगा फॉर ऑक्यूपाइंग इट्स ऑक्टेट। अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए वह इलेक्ट्रॉन लूज करेगा कि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। तो आपने यहाँ देखा कि it has one electron in its outermost shell, तो यह अपना एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा बच्चों, लूज करेगा फॉर ऑक्यूपाइंग इट्स ऑक्टेट। तो इस तरह से अगर हम यहाँ देखें तो सोडियम ने अपना एक electron, it is looking wet, sodium ने बेटा अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, then its electronic configuration is equal to 2 and 8, yes या नो। तो यहाँ इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा बेटा, 2 एंड, ये बोर्ड भीगा हुआ है इसलिए लिखने में परेशानी हो रही। आइए देखते हैं फिर से। देखिए ये सोडियम जो था इसके आउटर सेल में बेटा एक इलेक्ट्रॉन था, तो यह एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, लूज करेगा। तो सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, तो then its electronic configuration is 2 and 8। तो इस तरह से हमें कह सकते हैं कि सोडियम कटायन्स बनाता है, सोडियम कटायन बनाएगा, सोडियम इज द कटायन, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो अगर इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो इसकी जो इलेक्ट्रोवैलेंसी हो गई वह प्लस वन हो गई। तो इस तरह से हमें कह सकते हैं सोडियम की वैलेंसी क्या हो गई बच्चों, 1 हो गई। इसी तरह से अगर हमने जो एग्जाम्पल लिया था सेकंड वाला, that example was C L, क्या था बच्चों, क्लोरीन था। और वह क्लोरीन क्या था, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 17, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज 2 8 एंड 7। आप देखते हैं इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए या तो एक इलेक्ट्रॉन किसी से लेगा या तो 7 इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो 7 इलेक्ट्रॉन देना is very tough in comparison to take 1 electron. तो यह सी एल क्या करेगा बेटा, एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा किसी से और इसका ऑक्टेट नाउ कंप्लीटेड। तो इस तरह से इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया और ये हो गया 2 8 एंड 8। तो आपने देखा कि सोडियम क्या करा, प्लस चार्ज बनाया और क्लोरीन निगेटिव बनाया, तो ये कटायन फॉर्म करता है और ये एनायन फॉर्म करता है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना होगा generally metals are forming cations और Non metals are forming anions. तो इस तरह से हम किसी भी एलिमेंट की वैलेंसी को फाइंड कर सकते हैं कि कोई भी एलिमेंट जो है वह इलेक्ट्रॉन लूज करेगा कि इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, इसी के बेस पे हम उसकी वैलेंसी को निर्धारित कर सकते हैं। जैसे मान लो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, हमने आपको लिखा हाइड्रोजन की वैलेंसी प्लस वन, हाइड्रोजन की वैलेंसी माइनस वन भी हो सकती है, सोडियम की वैलेंसी क्या होगी बेटा, प्लस वन हो गई, पोटेशियम की वैलेंसी प्लस वन हो गई, कैल्शियम की वैलेंसी दो प्लस हो गई, मैग्नीशियम की वैलेंसी दो प्लस हो गई, एल्यूमिनियम की वैलेंसी थ्री प्लस हो गई, है ना। इस तरह से बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जिसकी वैलेंसी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले, या जैसे मान लीजिए कुछ ऐसे एलिमेंट होते हैं, अगर हम कॉपर की बात करें तो ये copper C U plus one और प्लस टू दोनों देता है। या हम अगर फेरस की बात करें तो आयरन की बात करें तो ये फेरस आयन और फेरिक आयन दोनों देता है। चलिए, तो फेरस और फेरिक में क्या अंतर होगा या क्यों यह फेरस प्लस टू या फेरिक प्लस थ्री ही बनाता है, आज हम लोग कुछ इसका डिस्कशन करेंगे। देखो बेटा, यहाँ से बता दें, हाइड्रोजन पॉजिटिव आयन और हाइड्रोजन निगेटिव आयन, ये हाइड्रोजन आयन कहलाता है या हाइड्राइड आयन कहलाता है। सोडियम का हमने एग्जाम्पल आपको बता ही दिया, पोटेशियम का हमने एग्जाम्पल बता दिया। कैल्शियम के आउटर मोस्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए it will lose two electron. इसके भी आउटर मोस्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे तो दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। इसके आउटर सेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। अब हम यहाँ बात करने वाले हैं, ये बात हो रही बेटा कटायंस की। जब कटायंस की बात हो जाएगी तो हम एनायंस की बात करेंगे। आइए अगर हम सबसे पहले आयरन की बात करें तो आयरन फेरस और फेरिक कैसे बनाता है। तो आयरन का एटॉमिक नंबर होता है बच्चों 26। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम करेंगे बोरबरी से तो टू एट और ये होगा टू, दो आठ दस, दो बारह और चौदह छब्बीस, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। अब अगर ये ध्यान से देखेंगे फेरस आयन बनाएगा तो फेरस आयन का मतलब हो गया ये दो इलेक्ट्रॉन अपने आउटर मोस्ट सेल से लूज करेगा, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अब हो गया टू एट और फोर्टीन। तो ये फेरस आयन बना लिया। फेरिक क्यों बनाएगा बच्चों? अगर हम इस तीसरे सेल को एस पी डी एफ में कन्वर्ट करें तो ये हो गया three S two, three P six और थ्री डी दो छः आठ और छः चौदह। ध्यान से देखें बेटा, ये जो थ्री डी सिक्स है, थ्री डी सिक्स का जो स्ट्रक्चर बनेगा, हमको पता है, आपको भी पता है कि डी सबसेल में कुल पाँच डी ऑर्बिटल्स होते हैं और अगर डी में छः इलेक्ट्रॉन हैं तो इलेक्ट्रॉनों को आप ऐसे भरते हैं वन टू थ्री फोर और फाइव, और यहाँ हमने दिखा दिया सिक्स। तो इस तरह से यह इसका अभी तक फेरस का यह स्ट्रक्चर है। फेरस आयन का स्ट्रक्चर ये बनेगा कि डी सबसेल में छः इलेक्ट्रॉन है बेटा, अब अगर ये फेरिक बनाना चाहे तो फेरिक क्यों बनाएगा, ये प्लस थ्री क्यों बनाएगा? मुझे पता है कि डी सबसेल में, यहाँ देखिएगा, अगर हम डी सबसेल की बात करें तो डी सबसेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बेटा? टेन इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं या टेन इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। तो अगर किसी भी सबसेल में, डी सबसेल की बात हो रही है, डी सबसेल्स में दो कंडीशंस, या तो डी फाइव या तो डी टेन, ये दो स्ट्रक्चर्स ऐसे होंगे जो बाकी सारे कंडीशंस से स्टेबल होंगे, because it is half filled और it is fully filled. तो ये क्या करता है बच्चों, एक इलेक्ट्रॉन लूज करके, एक इलेक्ट्रॉन दे करके, अगर यह एक इलेक्ट्रॉन दे लेगा, ध्यान देंगे, अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, पाँच इलेक्ट्रॉन हो गए और सारे ही ऑर्बिटल्स हाफ फिल्ड हो गए। तो इस तरह से इसका जो पोजीशन हो गया वो क्या हो गया, हाफ फिल्ड हो गया और हाफ फिल्ड के नाते यह स्टेबल हो गया। तो इस तरह से आयरन क्या बनाता है बेटा, फेरस और फेरिक दो तरह से बनाता है। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि कोई भी एलिमेंट अपने इलेक्ट्रॉनों को लूज करके या इलेक्ट्रॉनों को गेन करके वह स्टेबिलिटी को अचीव कर पा रहा है या नहीं। इस तरह से हम इसकी वैलेंसी को फाइंड करेंगे। अगर बेटा हम कॉपर की बात करें, क्यूप्रस और क्यूप्रिक की बात करें, यहाँ देख रहे हो सी यू का एटॉमिक नंबर कितना होता है, ट्वेंटी नाइन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए बेटा टू एट एटीन वन। गौर से देखेंगे ये टू एट एटीन वन यह इसका एक्सेप्शंस है, ध्यान देंगे ये क्या है बच्चों, इसका एक्सेप्शंस है। अगर हम एक्सेप्शंस ना फॉलो कराते तो इसका electronic configuration according to Borbury क्या हो जाता बच्चों, two eight seventeen two, but it is not correct, this is not correct. सही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये होगा क्योंकि यह कॉपर बोरबरी के रूल को फॉलो नहीं करता है। तो यहाँ अगर हम इसकी बात करें, initially its electronic configuration should be this one, but actually the electronic configuration of copper is this one. तो कॉपर ने प्लस वन बनाया, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, और अगर ये फॉलो नहीं करता, ऊपर वाला करता तो ये दो इलेक्ट्रॉन निकालता, तो इसलिए कॉपर की दो वैलेंसी पॉसिबल होती है, plus one and plus two. Yes बेटा, तो इस तरह से हम किसी भी एलिमेंट का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जानते हैं तो हम उसकी वैलेंसी को फाइंड आउट करते हैं। आज हम लोग कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे कि कैसे हम किसी रेडिकल्स की वैलेंसी फाइंड करते हैं, लेकिन उसके पहले बेटा मैं कुछ एनायंस के बारे में भी डिस्कस करूंगा। जैसे हमने शुरू शुरू में बताया क्लोराइड आयन का, आइए कुछ और देखते हैं। सपोज कर लिए अगर हम किसी दूसरे आयंस की बात करें, मान लीजिए हम सल्फर की बात करें बेटा, ये क्या बनाएगा? मान लीजिए हम फास्फोरस की बात करें, सपोज कर लिए हम ऑक्सीजन की बात करें, ये सारे के सारे क्या होंगे? सल्फर का एटॉमिक नंबर 16 होता है एज you know, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा 2 8 एंड 6। आप देखेंगे बेटा इसके आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है बच्चों? 6 इलेक्ट्रॉन्स है। तो इसकी वैलेंसी क्या होनी चाहिए? इसकी वैलेंसी 2 होनी चाहिए। क्यों ऐसी होनी चाहिए? अगर ये अपने आउटर सेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8 करना चाहता है तो इसका मतलब ये 2 इलेक्ट्रॉन किसी से लेगा, और जब ये 2 इलेक्ट्रॉन लेगा तो its electronic configuration should be 2 8 और 8। ये जो 6 था वो क्या हो गया? 2 8 और 8 हो गया। इसी तरह से हम सल्फर की वैलेंसी कहेंगे it electrovalency is minus two, यानी इसकी वैलेंसी जो होगी वो क्या होगी? 2 होगी। फास्फोरस का एटॉमिक नंबर बेटा 15 होता है, और अगर हम इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो क्या होगा? 2 8 एंड 5। तो जब हम इसके आयंस की बात करेंगे, ये कौन सा आयन बनाएगा, कटायंस बनाएगा या एनायन बनाएगा? तो 5 इलेक्ट्रॉन है, ये अपने आउटर सेल में 3 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। तो जब 3 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा तो पहले में 2 हो गया, दूसरे में 8 हो गया और तीसरे में 8 इलेक्ट्रॉन हो गया, करेक्ट। और अगर हम सल्फर की बात करें बेटा तो सल्फर सॉरी ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 8 होता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 6 हो गया, 2 और 6। जब हम इसकी बात करेंगे तो यह क्या करेगा बच्चों? 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, और 2 इलेक्ट्रॉन जब एक्सेप्ट करेगा तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया 2 एंड 8। तो इस तरह से आपने देखा अपने आउटर सेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8 करने के लिए कोई भी एलिमेंट जितना इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है या जितना इलेक्ट्रॉन लूज करता है, जनरली वही उसकी वैलेंसी कहलाती है, करेक्ट। किसी भी एलिमेंट की जो वैलेंसी होती है वो 1 हो सकती है, 2 हो सकती है, 3 हो सकती है और 4 हो सकती है। ये 4 किसकी होती है बेटा? कार्बन और सिलिकॉन, ठीक है ना। तो ये जो होते हैं वो टेट्रावैलेंट एलिमेंट्स कहलाते हैं, और बाकी जिनके एलिमेंट, बाकी जिनकी वैलेंसी 1 2 3, ये मोनोवैलेंट, ये डाईवैलेंट, ये ट्राईवैलेंट और ये टेट्रावैलेंट। यानी जिसकी वैलेंसी 1 होती है उसको मोनोवैलेंट, जिसकी 2 होती है उसकी डाईवैलेंट, जिसकी 3 होती है उसको ट्राईवैलेंट और जिसकी 4 होती है उसको टेट्रावैलेंट के नाम से जानते हैं। तो आज हमने ये देखा कि हम किसी भी एलिमेंट, चाहे वो कटायंस बनाता हो चाहे वो एनायंस बनाता हो, उसकी वैलेंसी हम कैसे फाइंड आउट करते हैं। आइए बच्चों, अब हम कुछ एसिडिक रेडिकल्स और बेसिक रेडिकल्स की बात करेंगे। किसी रेडिकल्स मतलब, रेडिकल्स का मतलब होता है, हम कह सकते हैं group of atoms which are charge, मतलब जिनके पास कोई पॉजिटिवली चार्ज या निगेटिवली चार्ज है। तो हम बात करते हैं इनका वैलेंसी कैसे फाइंड आउट करते हैं। अगर बच्चों हम मान लीजिए सबसे पहले आपको एग्जांपल दिखाना चाहते हैं, कार्बोनेट आयन, इसकी वैलेंसी माइनस टू होती है। लेट्स सी कि कैसे कार्बोनेट पे माइनस टू ही होगा, माइनस थ्री नहीं होता। अगर हम इसका अरेंजमेंट आपको दिखाएं तो कार्बन के साथ कितने ऑक्सीजन लगे हैं बच्चों, तीन ऑक्सीजन लगा बेटा, सी ओ एंड ओ। अब हम देखते हैं कि कार्बन के आउटर सेल में कार्बन का एटॉमिक नंबर यहाँ आपको दिखा दें। कार्बन का atomic number six, it has four electron in its outermost shell. और ऑक्सीजन का भी हमने लिखा था कि it has six electron in its outermost shell. तो आपको यही इलेक्ट्रॉन मेंशन कराना बेटा, चार इलेक्ट्रॉन है तो आप ये वन टू थ्री फोर, इसके पास one two three four five six, इसके पास one two three four five six, इसके पास one two three four five six. ज़रा ध्यान से देखेंगे, अगर हम इनका शेयरिंग दिखाते हैं, क्या करेंगे बच्चों, अगर हम इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग दिखाते हैं तो आप ऐसे समझ जाओ कि ये इसका एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, इसका एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा और इसके दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे करेंगे। तो आपने देखा कि कार्बन की, कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया two two four two six two eight, इस ऑक्सीजन का two two four two six two eight हो गया, लेकिन ना तो इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट हुआ ना तो इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट हुआ। कैसे, यहाँ देखो दो दो चार दो छः एक सात, यहाँ दो दो चार दो छः और एक सात। इस तरह से आपको देखना है कि इनका ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत पड़ेगी जो यहाँ वो किसी से ले लिया। इसको भी अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत पड़ेगी जो किसी से लेगा। तो इस तरह से आपने देखा इस पूरे ग्रुप पे सी ओ थ्री पे कितना निगेटिव चार्ज हो गया बेटा, माइनस टू चार्ज हो गया। इस तरह से हम किसी भी रेडिकल की वैलेंसी को भी फाइंड आउट कर सकते हैं by knowing the chemical bonding. अगर हमको बॉन्डिंग पता है कि किसी भी रेडिकल की बॉन्डिंग हम कैसे फाइंड करते हैं या किसी मॉलिक्यूल किसी कंपाउंड के में कौन सा बॉन्डिंग होगा, अगर हम उसको जानते हैं तो हम उस रेडिकल्स की वैलेंसी फाइंड आउट कर सकते हैं। आइए दूसरा एग्जांपल अगर लें, सपोज कर लें कोई दूसरा पॉजिटिव वाला ले लें, एन एच फोर पर प्लस वन चार्ज, इसको कहते हैं अमोनियम आयन। अमोनियम आयन पे प्लस वन चार्ज होता है। अगर आपको इसकी, इसके स्ट्रक्चर के बारे में पता है तो आप ऐसे देख सकते हैं बेटा, नाइट्रोजन के साथ कितने हाइड्रोजन लगते हैं, चार हाइड्रोजन लगे हैं, वन टू थ्री और फोर, ये चार हाइड्रोजन हैं। इन चार हाइड्रोजन को इस तरह से आपने अरेंज किया, कैसे बनेगा बेटा, ये नाइट्रोजन अपना इसके साथ इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, सिंगल बॉन्ड बनाएगा, ये सिंगल बॉन्ड बनाएगा, ये सिंगल बॉन्ड बनाएगा, और इसके पास जो एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था ये हाइड्रोजन को दे देगा, और इस हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन एक्सेस हो गया जो ये क्या कर रहा है, लूज कर रहा है। तो आपने देखा इस ग्रुप ऑफ आइटम्स में से एक इलेक्ट्रॉन लूज हो रहा है, तो वह पॉजिटिव चार्ज के फॉर्म में इसके ऊपर लगा हुआ है। तो देयरफॉर हम ये कह सकते हैं अमोनियम आयन की वैलेंसी क्या होगी, प्लस वन होगी, या अमोनियम जो रेडिकल होगा उसको हम क्या कहेंगे, इसकी वैलेंसी प्लस वन होगी। तो इस तरह से हम किसी भी रेडिकल्स की भी वैलेंसी फाइंड कर सकते हैं। इसमें बेटा कुछ एसिडिक और बेसिक रेडिकल्स जो होते हैं उसको आपको जानना होगा। दो तरह के रेडिकल्स होते हैं, एक को कहते हैं एसिडिक और दूसरे को कहते हैं बेसिक। ठीक है, एसिडिक रेडिकल्स किसे कहेंगे और बेसिक रेडिकल्स किसे कहेंगे ये आपको जानना होगा। एसिडिक रेडिकल्स का मतलब होता है कि जितने भी निगेटिवली चार्ज रेडिकल्स होते हैं उसको हम एसिडिक रेडिकल्स कहते हैं, और जितने भी पॉजिटिवली चार्ज रेडिकल्स होते हैं they are said to be the basic radicals. तो इस तरह से हम किसी भी रेडिकल्स की भी वैलेंसी फाइंड कर सकते हैं अगर हमको केमिकल बॉन्डिंग पता है कि कौन सा एलिमेंट एक दूसरे से किस बॉन्डिंग से, मतलब बॉन्डिंग मैंने आपको पढ़ा दिया बहुत बार, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड बन सकता है, कोवैलेंट बॉन्ड बन सकता है या कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना सकता है। तो इस तरह से इन तीनों के में हमने यहाँ देखा ये सिंगल सिंगल बॉन्ड का, सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है, तो ये कोवैलेंट बॉन्ड बन गया बेटा, ये कोवैलेंट बॉन्ड बन गया, ये कोवैलेंट बॉन्ड बन गया और ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया, यस या नो। तो इस तरह से अब जब ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो यहाँ पॉजिटिव सपोज कर लो ये सी एल के साथ बनाता तो N H four C L हो जाता है, तो वह जो होगा compound N H four C L वह आयनिक कंपाउंड कहलाएगा, मतलब एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है दूसरा इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो वो तो फिर आप पिछले वीडियो में देख लेंगे कि कैसा हम केमिकल बॉन्डिंग जान सकते हैं, कैसे हम केमिकल बॉन्डिंग बना सकते हैं। तो इस तरह से आज हमने जाना कि कैसे किसी एलिमेंट की वैलेंसी हम फाइंड कर सकते हैं। तो अगर हमको ये ध्यान रखना है कि किसी भी एलिमेंट का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जान ले बेटा, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बेस पे हम यह पता कर पाएंगे कि वह इलेक्ट्रॉन, वह मतलब वह एलिमेंट इलेक्ट्रॉन गेन करेगा कि इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। क्यों गेन करेगा, क्यों लूज करेगा? फॉर ऑक्यूपाइंग इट्स ऑक्टेट, इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इलेक्ट्रॉन लेने की ज़रूरत पड़ेगी या इलेक्ट्रॉन देने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर वो इलेक्ट्रॉन देता है तो कैटायंस बनाएगा, अगर वो इलेक्ट्रॉन लेता है तो वो एनायंस बनाएगा। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि अगर वो पॉजिटिवली चार्ज रेडिकल्स बनाता है तो वह बेसिक रेडिकल्स कहलाता है, और निगेटिवली चार्ज रेडिकल्स बनाता है तो कुछ यहाँ जैसे मान लिया हमने लिखा, अभी अभी आपको पास, आपके पास लिखा था कार्बोनेट आयन हो सकता है बेटा, सल्फेट आयन हो सकता है, हाइड्रोक्साइड आयन हो सकता है, ठीक है ना, फॉस्फेट आयन हो सकता है। ये सारे के सारे एसिडिक रेडिकल्स मैं लिख रहा हूँ। एसीटेट आयन हो सकता है सी एच थ्री, सी डबल ओ आयन हो सकता है, ऑक्सीलेट आयन हो सकता है। ये सारे के सारे आयंस हैं और इसको हम एसिडिक रेडिकल्स के नाम से जानते हैं। इनमें से अगर आपको किसी का स्ट्रक्चर पता करना हो तो आप बड़े ही आसानी से जानना चाहेंगे कि कैसे किसी भी एलिमेंट का जो, जैसे अगर हम बात करते हैं बच्चों फास्फेट का, आइए देखते हैं फास्फेट का स्ट्रक्चर क्या होगा, क्यों इसके ऊपर माइनस थ्री चार्ज होगा। बस मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, फास्फोरस इसमें सेंट्रल मेटल आइटम है, इसके चारों तरफ बेटा चार ऑक्सीजन लगे हुए हैं और इसकी जो बॉन्डिंग होगी वो कैसे होगी आप इसको देखिए। देखिए कैसे बॉन्डिंग कराएंगे बेटा। फास्फोरस के पास पांच इलेक्ट्रॉन हैं, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तो यह एक इलेक्ट्रॉन से इससे शेयर करेगा, एक इलेक्ट्रॉन से इससे शेयर करेगा, एक इलेक्ट्रॉन से इससे शेयर करेगा, ठीक है ना। और ये जो है इसके साथ ये कोऑर्डिनेट कर देगा और इसके पास आपने देखा कितने इलेक्ट्रॉन थे बेटा, सिक्स इलेक्ट्रॉन। इसका ऑक्टेट हो गया, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इसका नहीं हुआ। One two three four five, one two sorry one two three four, one two two four. देखिए दो दो चार दो छः एक सात, दो दो चार दो छः एक सात, two two four two six one seven. तो ना तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, ना तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, ना तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। तो इन तीनों ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होगी जो कहीं से लेगा, इसको भी एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है जो कहीं से लेगा, इसको भी एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है जो कहीं से लेगा, किसी दूसरे एलिमेंट या ग्रुप ऑफ एटम से लेगा। तो इस तरह से आपने देखा कि इस फास्फोरस में गौर से देखेंगे, इस फास्फोरस के साथ चार ऑक्सीजन थे, पी ओ फोर हमने लिख दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ लिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ लिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ लिया। अगर ऐसा करता है तो इसका, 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 इसका और इसका चारों का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया बाई एक्सेप्टिंग थ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो इस तरह से हमने कहा कि फास्फेट की जो वैलेंसी होगी वो माइनस थ्री होगी। तो इस तरह से फास्फेट जो रेडिकल्स होगा, जो आयंस होगा, उसकी वैलेंसी माइनस थ्री होती है। तो अगर हम उसको, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जान रहे हैं, उसकी बॉन्डिंग जान रहे हैं, तो हम ये पता कर सकते हैं कि किसी भी एलिमेंट या किसी रेडिकल्स की वैलेंसी क्या होगी। तो उसके लिए आपको ये जानना होगा कि उसका एटॉमिक नंबर और उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और ये कंसेप्ट ध्यान में रखना होगा कि कब वह इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, कब वह इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, या कब वो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, कब वो इलेक्ट्रॉन्स या पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कोऑर्डिनेट करेगा। तो अगर आपको इतनी जानकारी है तो you can know the valency of any radicals या valency of any elements, any cations और एनी एनायंस। तो it was all about the valency. इस तरह से हम ये जान सकते हैं कि किसी भी एलिमेंट की वैलेंसी कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप अब से जान जाएंगे कि किसी भी एलिमेंट की वैलेंसी हम कैसे फाइंड कर सकते हैं या कैसे हम किसी भी रेडिकल्स की वैलेंसी पता कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.